हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। कली काले नाम रूप कृष्ण अवतार और नाम हैते है सर्व जगत निस्तार। कलयुग में भगवान नाम के रूप में अवतरित हुए हैं। अर्जुन ने भगवान से पूछा दसवें अध्याय में कि कथम विद्याम अहम योगिम्स त्वाम सदा परिचिंतयन, कि हे योगी मैं कैसे आपका सदा परिचिंतयन निरंतर चिंतन कर सकता हूँ। केसु केसु च भावेशु चिंतयो असि भगवन मया। केसु केसु च भावेशु, किस किस प्रकार से इस संसार में रहते हुए, क्योंकि भगवान तो है परे जगत में, दिव्य जगत में, आध्यात्मिक जगत में, ट्रांसेंडेंटल वर्ल्ड, <laughs> तो इस संसार में हम तो भौतिक जगत में हैं। तो केसु केसु च भावेशु चिंत्यो असि भगवन मया, मैं कैसे कॉन्टेम्पलेट कर सकता हूँ all the time in this world, मतलब भगवान की उपस्थिति का हम इस संसार में अनुभव कैसे कर सकते हैं। तो भगवान कृपा करके इस संसार में अवतरित होते हैं। अवतरति इति अवतारः। तो कई रूपों में भगवान अवतीर्ण होते हैं, उसमें से एक अवतार है होली नेम, भगवान का नाम। कली काले नाम रूपे कृष्ण अवतार, वही कृष्ण जो ट्रांसेंडेंटल वर्ल्ड में रहते हैं, अभी इमिनेंट वर्ल्ड। भगवान के दो उपस्थिति होती है, एक इमिनेंस और एक ट्रांसेंडेंस। इमिनेंस यानी कि इमीडिएट, अभी अभी यहाँ इस संसार में हम भगवान के विस्तार को कैसे अनुभव करें, उसे कहते हैं इमिनेंट एक्सपीरियंस। तो चाहे भगवान का नाम हो, चाहे भगवान के श्री विग्रह हो, और यहाँ तक कि दसवें अध्याय में भगवान ने चौरासी प्रकार की विभूतियों का वर्णन किया। यदि तुम गंगा को देखो मेरा स्मरण करो, हिमालय को देखो मेरा स्मरण करो, वृक्षों में मैं अश्वत्थ वृक्ष हूँ, पांडवा नाम धनंजय, पांडवों में मैं अर्जुन हूँ। <laughs> तो ऐसा नहीं कि God is everything, of course God is everything, God is present in everything, but still everything is not God. जैसे हिरण्यकशिपु ने प्रहलाद महाराज से पूछा, अरे तुम्हारा भगवान कहाँ है? तो प्रहलाद महाराज ने कहा मेरा भगवान कहाँ नहीं है, हर जगह मेरा भगवान है। <laughs> लेकिन जब भगवान नरसिंह देव प्रकट हुए, अवतरित हुए, तो प्रहलाद महाराज खंभे को जाकर माला नहीं पहनाया उन्होंने। यद्यपि गॉड इज प्रेजेंट एवरीवेयर, तो एवरीवेयर का मतलब ये नहीं कि भगवान किसी रूप में आए हैं तब उनको आदर न दें। प्रहलाद महाराज ने नरसिंह भगवान के गले में माला पहनाई उन्होंने।
तो वैसे ही जब हमारी चेतना शुद्ध होती है, विकसित होती है, तो हम भगवान का अनुभव हर स्थान में कर सकते हैं, प्रत्येक वस्तु के भीतर कर सकते हैं, फिर भी भगवान का अपना अस्तित्व बना रहता है। और वो जो अपना अलग अस्तित्व है, तो भगवान समय समय पर कई रूपों में अपने आप को प्रकाशित करते हैं। तो हमें इस कलयुग में भगवान को नाम के रूप में अनुभव करने का प्रयास करना चाहिए। नाम हैते है सर्व जगत निस्तार। नाम को आदर देने से, नाम लेने से हमारी चेतना भगवतमय बन जाती है। क्योंकि विग्रह की पूजा तो बहुत कठिन है, उसके लिए पवित्र होना है, वैदिक मंत्रों का उच्चारण करना है, अर्चन करना है, पूजन करना है, भोग लगाना है, फिर जाकर धीरे धीरे हम शुद्ध होंगे तो भगवान हमसे रेसिप्रोकेट करेंगे। लेकिन वही भगवान नाम के रूप में अवतीर्ण हुए हैं, तो इस नाम को हमें पूर्ण श्रद्धा के साथ उच्चारण करना चाहिए। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। श्रील प्रभुपाद की जय, समवेत भक्त वृंद की जय।